हाँ जी, तो कैसे हैं आप लोग? चलिए इस वीडियो में हम लोग जानते हैं टाइप्स ऑफ Chemical Reaction, यानी कि रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार। जो पहला प्रकार है वो है संयोजन या संश्लेषण अभिक्रिया। किसे कहते हैं? संयोजन अभिक्रिया को इंग्लिश में बोलते हैं Combination reaction. देखिए इसके नाम से ही पता चल जा रहा है, Combination मतलब कंबाइन होना। वह अभिक्रिया जिसमें एक से ज़्यादा यानी दो या दो से अधिक तत्व आपस में कंबाइन होते हैं, यानी कि मिलते हैं, एक दूसरे के साथ मिलते हैं और मिलने के बाद जो हमें प्रोडक्ट मिलता है वो सिर्फ एक ही मिलता है। यानी कि संयोजन अभिक्रिया वह अभिक्रिया है जिसमें दो या दो से अधिक अभिकारक रिएक्टेंट भाग लेते हैं और अभिक्रिया के बाद सिर्फ हमें एक ही प्रोडक्ट मिलता है। उस अभिक्रिया को क्या कहते हैं? संयोजन अभिक्रिया या संश्लेषण अभिक्रिया कहते हैं या Combination और Synthesis reaction कहते हैं। बात एक ही है। संयोजन का मतलब होता है मिलना, कंबाइन होना, एक दूसरे से मिलना और एक दूसरे से मिलकर एक ही, सिर्फ एक ही नया प्रोडक्ट देना, इसी अभिक्रिया को बोलते हैं संयोजन अभिक्रिया। एग्जाम्पल के तौर पर आप लीजिए, ऑडिशन होता है ना, चाहे वो किसी भी चीज़ का हो, गाना का हो या डांस का, उस चीज़ का ऑडिशन होता है। तो जब ऑडिशन होता है तो बहुत सारे जाते हैं, बहुत सारे लोग जाते हैं ऑडिशन देने के लिए, लेकिन विनर सिर्फ एक ही आदमी बनता है। तो उसी तरह इस अभिक्रिया में, संयोजन अभिक्रिया में अभिकारक बहुत सारे होंगे लेकिन प्रोडक्ट एक ही बनेगा। जैसे कि C plus O two, C plus O two, ये दोनों एक दूसरे से कंबाइन होकर यानी कि मिलकर क्या बनते हैं? सी ओ टू। ठीक है, तो देखिए अभिकारक कितने हो गए? दो, और दो एक दूसरे से कंबाइन होकर सी ओ टू दिए। इसका मतलब ये क्या है? संयोजन अभिक्रिया है, संश्लेषण अभिक्रिया है। एक और एग्जांपल लीजिए, आप बहुत सारे कलर को मिलाइए, एक पिंक लीजिए, एक गुलाबी लीजिए, सॉरी एक पिंक लीजिए, एक वाइट लीजिए, एक ब्लैक लीजिए, तीन चार कलर ले लीजिए और उन सबको एक में मिला दीजिए और जो आपको रंग मिलेगा ना, जो कलर मिलेगा वो एक ही मिलेगा और वो बिल्कुल नए गुण वाला होगा। तो संयोजन अभिक्रिया उसे कहते हैं जिसमें दो या दो से अधिक अभिकारक भाग लेकर सिर्फ एक ही प्रोडक्ट देंगे और इस नए प्रोडक्ट का, इस नए प्रतिफल का जो गुण होगा वो बिल्कुल अलग होगा। जैसे कि आप रंग बनाएंगे, दो चार कलर को एक साथ मिलाकर जो नया रंग बनाएंगे, वो जो नया रंग बनेगा वो ना लाल होगा, ना गुलाबी होगा, ना ब्लैक होगा, वो तो एक डिफरेंट कलर होगा। उसी तरह इसमें भी सी ओ टू में एक अलग गुण रहेगा। ठीक है, और देखिए नए गुण, नए पदार्थ का गुण मूल पदार्थ के गुण से बिल्कुल भिन्न होता है, यानी कि ये जो सी ओ टू है वो बिल्कुल अलग होता है, एक अलग प्रोडक्ट बनता है। इस तरह का और भी एग्जाम्पल है, H two plus O two, एरो एच टू ओ, जल बनता है। ठीक है, जरूरी नहीं है बैलेंस करना, बैलेंस भी कर सकते हैं, टू इधर लगा सकते हैं, टू एच टू ओ। ठीक है, तो इसमें क्या हो रहा है, दोनों अभिक्रिया में क्या हो रहा है, दोनों अभिक्रिया में दो दो अभिकारक है। अब दो से ज़्यादा भी अभिकारक ले सकते हैं, तीन अभिकारक भी ले सकते हैं, लेकिन प्रोडक्ट कितना बनेगा, सिर्फ एक। यहाँ पर सी ओ टू एक प्रोडक्ट बन रहा है, यहाँ पर एच टू ओ एक प्रोडक्ट बन रहा है। तो इसी अभिक्रिया को क्या बोलते हैं, संयोजन या संश्लेषण अभिक्रिया। ठीक है, संयोजन का मतलब होता है मिलना, वह अभिक्रिया जिसमें अभिकारक मिलकर नया प्रोडक्ट देते हैं। समझ में आया? अब आगे बढ़ते हैं वियोजन या अपघटन अभिक्रिया, decomposition reaction. इसमें ठीक इसका उल्टा होता है। इसमें क्या होता है, इसमें सी ओ टू जो है ना, इसमें दो या दो से अधिक अभिकारक भाग लेकर सिर्फ एक प्रोडक्ट बन रहा है ना। तो अब देखिए वियोजन अभिक्रिया या अपघटन अभिक्रिया में क्या होता है, एक बड़ा यौगिक होता है और वो बड़ा यौगिक टूटकर अलग-अलग तत्वों में विभक्त हो जाता है। यानी कि इसमें दो या दो से अधिक तत्व मिलकर एक नया प्रोडक्ट बना रहे थे। अब इसमें एक बड़ा तत्व आएगा जो कि टूटकर दो या दो से अधिक क्या होगा, दो या दो से अधिक तत्व बनाएगा, प्रोडक्ट बनाएगा। जैसे कि सी ए सी ओ थ्री है, क्या बनेगा, C A O plus C O two. ठीक है, इसमें क्या हो रहा है, सी ए सी ओ थ्री एक बड़ा यौगिक है और ये टूट गया है और टूटने के बाद दो दो अलग अलग क्या बनाया है, दो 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 प्रोडक्ट बनाया है। इसका मतलब वियोजन अभिक्रिया उसे कहते हैं जिसमें कोई बड़ा यौगिक हो, बड़ा अणु हो। यौगिक का मतलब होता है दो, उसमें दो या दो से अधिक तत्व मिले हों, तो बड़ा यौगिक हो और वो टूटकर दो या दो से अधिक, जरूरी नहीं है कि दो, जरूरी नहीं तीन, दो या दो से अधिक तत्व बनाते हैं, दो या अधिक प्रोडक्ट बनाते हैं, तो उस तरह की अभिक्रिया को बोलते हैं वियोजन या अपघटन अभिक्रिया। वियोजन का मतलब होता है टूटना, अपघटन का मतलब ये अपघटित हो जाना, टूट जाना, डिकम्पोज डिकम्पोज हो जाना। ठीक है, तो वियोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं, वह अभिक्रिया जिसमें एक बड़ा यौगिक टूटकर दो या दो से अधिक प्रतिफल बनाए, उस तरह की अभिक्रिया को क्या बोलते हैं, वियोजन या अपघटन अभिक्रिया। तो यहाँ तक समझ में आएगा। संयोजन मतलब मिलना, वह अभिक्रिया जिसमें मिल, अभिकारक मिलते हैं, और वियोजन मतलब टूटना। ठीक है, वह अभिक्रिया जिसमें अभिकारक टूटकर दो या दो से अधिक प्रतिफल बनाते हैं। क्लियर है यहाँ तक? ये दोनों अभिकारक, दो अभिक्रिया के प्रकार हो गए। आगे समझते हैं, तब तक आप यहाँ तक स्क्रीनशॉट लीजिए। तो आप वियोजन या अपघटन अभिक्रिया समझ गए। अब वियोजन या अपघटन अभिक्रिया तीन प्रकार की होती है। वियोजन का मतलब होता है टूटना, और आप तीन तरीके से तोड़ सकते हैं, इसीलिए इसकी तीन प्रकार होती है। पहला है उष्मीय। उष्मीय अपघटन अभिक्रिया उस अभिक्रिया को कहते हैं जिस अभिक्रिया में हम उष्मा देकर यानी कि हीट देकर यौगिक को तोड़ते हैं, और जब हीट देकर तोड़ते हैं तो वो दो भागों में टूट जाता है, तो इस तरह की अभिक्रिया को उष्मीय अभिक्रिया कहते हैं। यानी कि वैसा अभिक्रिया जिसमें हम हीट देकर तोड़ते हैं यौगिक को, तो उस तरह की अभिक्रिया को क्या कहते हैं, ऊष्मीय अपघटन अभिक्रिया, जैसे कि ये सी ए सी ओ थ्री है, कैल्शियम कार्बोनेट, इसको हीट दिया जा रहा है यानी कि ऊष्मा दिया जा रहा है, तो ये किसमें टूट जा रहा है, कैल्शियम ऑक्साइड और सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड में, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड का गैस बन जा रहा है। तो ये आप हीट देकर तोड़ रहे हैं, तो इसीलिए इस आपको इस आप इसको क्या बोलेंगे, ऊष्मीय अपघटन अभिक्रिया। अगला है वैद्युत अपघटन, vaidhut apghatan अभिक्रिया किसे कहते हैं? साफ नाम से ही मालूम चल रहा है कि वैद्युत अपघटन यानी कि वैद्युत देकर यानी कि इलेक्ट्रिक करंट देकर तोड़ना है। कुछ ऐसे यौगिक होते हैं जो हीट देकर यानी कि ऊष्मा देकर नहीं टूटते हैं, तो उस तरह के यौगिक को हम इलेक्ट्रिक करंट द्वारा तोड़ते हैं। जैसे कि यहाँ पर है NaCl, ये हीट से नहीं टूटता है इसीलिए इसको इलेक्ट्रिक करंट देते हैं और ये Na प्लस और Cl माइनस में टूट जाता है। सोडियम क्लोराइड है, सोडियम क्लोराइड यानी कि नमक होता है, सोडियम क्लोराइड को क्या बोलते हैं, नमक, ठीक है। तो ऐसे नहीं है कि आप इसमें सोडियम क्लोराइड यानी कि नमक में दो इलेक्ट्रिक करंट लगाकर उसको तोड़ेंगे तो टूट जाएगा, नहीं, उसको आप द्रवित करेंगे यानी कि लिक्विड में चेंज करेंगे। NaCl का जलीय विलयन बनाएंगे। देखिए मान लीजिए यहाँ पर आप एक ले एक ले लिए और ये NaCl जो है ना, NaCl का आप लिक्विड बनाइए, ये क्या हो गया, NaCl का द्रवित NaCl, द्रवित NaCl यानी कि उस उस NaCl नमक में थोड़ा पानी मिला दीजिए ताकि वो लिक्विड बन जाए, और तब उसमें दो इलेक्ट्रोड लगाइए और इलेक्ट्रोड लगाकर उसे क्या कीजिए, बैटरी से जोड़ दीजिए, यहाँ पे स्विच से इलेक्ट्रिक करंट दीजिए यहाँ पर, ठीक है। और एक को मान लीजिए प्लस और इसको माइनस, तो प्लस देखिए केमिस्ट्री के भाषा में ना प्लस चार्ज को क्या बोलते हैं, एनोड बोलते हैं। प्लस चार्ज को क्या बोलते हैं केमिस्ट्री के भाषा में, एनोड, और माइनस को क्या बोलते हैं, कैथोड, ठीक है, एनोड और कैथोड हो गया। अब जब आप इसमें इलेक्ट्रिक इस द्रवित NaCl यानी कि लिक्विड NaCl सोडियम क्लोराइड यानी कि नमक में इलेक्ट्रिक धारा प्रवाहित करेंगे यानी कि विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तो जो NaCl है ये टूट जाएगा और Na प्लस बन जाएगा और Cl माइनस बन जाएगा। और क्या होगा, जब NaCl, Na प्लस बनेगा और Cl माइनस बनेगा तो जो ये Na प्लस है ना, Na प्लस Na प्लस में विभक्त हो जाएगा और क्या होगा, Cl माइनस में। तो ये जो Na प्लस है ये किधर चला जाएगा, कैथोड पर, यानी कि ये प्लस है तो ये किसको अट्रैक्ट करेगा, माइनस। ये जो कैथोड है ये जो क्या बोला जाता है इसको, केमिस्ट्री की भाषा में कैथोड बोला जाता है, जो कि माइनस चार्ज है। तो Na प्लस और ये माइनस एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे और ये Na प्लस जाकर ये कैथोड पर जमा हो जाएगा और Cl माइनस जो होता है, क्योंकि ये माइनस है और ये प्लस है तो ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, तो ये Cl माइनस जो है ना ये ये एनोड पर जाकर जमा हो जाएगा। और इसी तरह से आप जैसे जैसे इलेक्ट्रिक धारा प्रवाहित करेंगे वैसे वैसे Na प्लस जाकर यहाँ पर जमा होते जाएगा और Cl माइनस यहाँ पर जमा होते जाएगा और इस तरह आपका NaCl क्या हो जाएगा, टूट जाएगा, अपघटित हो जाएगा। तो आप किससे आप अपघटित किए, इलेक्ट्रिक करंट से, यानी कि वैद्युत धारा द्वारा आप इस अभिक्रिया, इस यौगिक को क्या किया, अपघटित किए। इसीलिए इस अभिक्रिया को आप क्या बोलेंगे, वैद्युत अपघटन अभिक्रिया। अगला है प्रकाशीय अभिक्रिया। जिस तरह आप इसमें हीट देकर तोड़ रहे थे, इसमें इलेक्ट्रिक करंट देकर तोड़ रहे थे, उसी तरह आप इसमें अब अलग तरीके से तोड़ेंगे। इसमें प्रकाशीय यानी कि लाइट देकर तोड़ेंगे। जैसे कि टू ए जी सी एल है, इसको लाइट की उपस्थिति यानी कि प्रकाश की उपस्थिति में क्या करेंगे, तोड़ेंगे तो ये क्या टूट जाएगा, ये किस में टूट जाएगा, टू ए जी और प्लस सी एल टू। तो ये हो गया प्रकाशीय अभिक्रिया। उष्मा यानी कि हीट देकर, वैद्युत मतलब इलेक्ट्रिक करंट देकर और प्रकाशीय यानी कि प्रकाश की उपस्थिति में यौगिक को तोड़ना ही क्या कहलाता है, प्रकाशीय रासायनिक अभिक्रिया। ठीक है, तो ये तीनों समझ में आ गया। आप यहाँ तक स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए यहाँ तक समझ में आ गया। अब आप ऐसा नहीं समझिए कि जो टाइप्स ऑफ Chemical Reaction है यानी कि रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार है वो दो ही हैं, इसके आगे भी और भी रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार हैं जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे, क्योंकि वीडियो लंबा हो जा रहा है। ठीक है, तो आ, मैं कोशिश कर रही हूँ कि छोटा-छोटा वीडियो बनाकर अपलोड करूँ। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।